Hello everyone, myself, Praman Sharma as a IELTS winner और आज आज आपके लिए लेके आया हूँ एक सबसे interesting और different topic जो बहुत सारे बच्चों को जो IELTS करते हैं तो बहुत सारी problem आते हैं that is called IELTS speaking में cue card कैसे बनाएं क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं बहुत सारे बड़ी-बड़ी PDF को read करते हैं बहुत लंबा-लंबा time उनको याद करते रहते हैं उनको रटा मारते हैं, cram करते हैं और जब examiner के सामने बैठते हैं तब time time fish क्योंकि जो रटा है वो examiner के सामने कभी नहीं चलेगा तो क्या आप बात करनी चाहिए तो सबसे अच्छी बात आज के वे topic में just video 5 और 7 मिनिट का होने वाला है और मैं आपको क्या समझाने वाला हूँ कि आपने cue card को कैसे prepare करना है वो भी बिना किसी रटा लगाए और वो भी ये नहीं क्योंकि बहुत सारे बच्चों के message आता है अपरल से लेके जब में से लेके अगस तक ने cue card आगे कि नहीं आगे यार नया पुराना कुछ नहीं होता examiner की अपनी मर्ची है वो आपसे क्या पूछे क्या ना पूछे तो simple तरीके से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आज मैं आपको ये सीखाऊंगा कि आपनी cue card कैसे बनाना है कितने याज करने हैं वो matter ही नहीं करता आप प्रिक सीख लो और जो भी cue card आएगा आप बड़े अराम से बना सकते हो तो आईए शुरू करते हैं आज के cue card की सबसे अच्छी बात ले में शोओ यू हम नॉट पैट में इसको यूज कर सकते हैं और बड़े वेरी फाइन वाल लीच यह आपको एक बात क्लीर करते हूं जो cue card होता है उसके four band होता है ये clear है ठीक है cue card के आपको four bands मिलते हैं और one minute के आपको preparation होते हैं one minute की preparation के बाद आपको two minute बोलना होता है और कई बार बहुत बच्छों को प्राब्लम आती है कि sir examiner ने तो हमें half में रोक दिया याद रखना है इसको negative नहीं लेते क्योंकि examiner को पता होता है कि अगर आप इतना अच्छा बोल या तो आप बिल्कुल बुरा बोल रहे हो तो रोकेगा या आप बहुत अच्छा बोल रहे हो तो भी आपको रोक सकता है paper मिलेगा आपको qcard बनाने के लिए one minute मिलेगा आपने qcard पे just ideas ही लिखने होते है पूरी lines को नहीं लिखना होता है आज सिखाता हूं कि आप qcard को कैसे बहुत अच्छे तरीके से prepare करोगे example से 90% आपको जो qcard हैंगे 90% that would be in past tense आपको past indefinite tense पे एतनी command होनी चाहिए कि आपके 90% qcard आपको वहां पर मिलेगा और definitely 5% आपको present में भी मिल सकते हैं और 5% आपको future में भी मिल सकते हैं मगर बहुत ज्यादा chances हैं कि आप लोगों को जो qcard है वो past में ही मिलेगा तो आए एक्जामपल से qcard देखते हैं और सोचते हैं कि कैसे prepare किया जाए जैसे माल लीजिए describe a time when your laptop broke down माल लीजिए आपको ये qcard आ गया एक ऐसा समय बताइए जब आपका laptop था वो ब्रॉक डाउन हो गया था ब्रॉक डाउन का मतलब खराब हो गया था प्रेकडां की सेकेंड फार्म होती है प्रॉक डाउन और बुलिटपांट यहां पे मेरे पास मेंशन रभ. लिख सकता हूँ यहां पे हमारे पास bullet it और चौथा हमारे पास है और ये बात तो clear है कि सारा qcard है वो bullet points के उपर चलता है अगर आपको bullet points आते हैं तो ही आप इसको अच्छे तरीके से करोगे अगर bullet points नहीं आते then it would be very hard for you कि आप इसको clear कर सको example से बताता हूँ आपको समझाता हूँ जब आपके पास QCard आएगा तो आपने करना क्या चीजों का ध्यान रखने है अपने माल नीचे describe a यहां पर हम इसको ऐसे करते हैं that point describe a time when your laptop problem कौन सी फोर्म है वर्ब की second form है तो हमें शौर है कि topic इसमें बनेगा पास्ट में बनेगा और आपको सिखातों कि आप कैसी प्रिपेर करो कोई भी QCard है चे प्रेजेट वाला चे पास्ट वाला चे फ्यूचर वाला 110% आपने QCard की एक जर्नल लाइन को बनाना ही बनाना है जर्नल लाइन का मतलब पते क्या होता है तो आपने टॉपिक के बेग्राउंड के बारे में बताना ही बताना है है चाहे दिन है चाहे महीना है चाहे साल है वर्प की सेकंड फॉम ही लगेगी तो आपको यह याद बिल्कुल सच भी नहीं बोलना हुदा है लास्ट इयर ही डालता बस इतना लिखता और फाल कुछ भी नहीं लिखता क्योंकि मेरे को चाहिए बोलने के लिए और कुछ भी नहीं मैं कर क्या रहा था मैंने असाइनमेंट बना रहा था रात को स्लीप हो गया मैं और सुबह मेरा लैपटॉप मेरे बैड के नीचे था ठीक है वाट यू दिड़ अबाउट इट तो मैंने क्या किया पहले तो मैं फियर्ट भी लिखूंगा मैं दर गया था ना फियर्ट हो गया और उसके बाद म में मिर्च मसाला डाल सकता हूं और लास्ट पे जब हमारे पास भाई हमारा लैपटॉप में तो इतना लंबार नहीं सोचते यह चार-पांचीजे लिखकर ही आप क्यू कर तो बना सकते हो अगर आपको लगता है कि सर वन मिनिट तो बहुत कम है हमारे क्यू कर तो बनाने के सब्सक्राइब क्यूंकि टॉपिक देखते सार ही आप 20 सेकंड बना सकते हो और मैं आपको बताता हूं कि आपने कैसे कैसे इसको परफॉर्म करने यह चीज़ें आपने एक मिनिट में पेपर पे लिखनी है लास्ट येर असाइनमेंट बना रहा था स्लीप हो गया फिएड ह हुआ बहुत छोटी छोटी चीज़ें लिखियें और इसकी जर्नल लाइन माली जी लटॉप शुरू करना हूं कैसे मैं एक एक लाइन को समझाता हूं आए मैंने आप तो बस इतना ही बताया कि इतनी चीज़ें ही लिखी है इसमें और मेरे को फाइदा क्या होगा पस छोट यह क्या हुआ फिर को बुरा फिल हुआ दरभी गया था दोस्तों को आप कर सकते हैं आपको बना के सिखाता हूं कि हम कैसे कर सकते हैं माली के जर्नल लाइन में में ने क्या बोलना है वी आल आर लिविग इन 21st एरा एन एड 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 यूजिं टेकनोलोची जा हम इन् अबर्वन एन एड आपको कुछ भी बोल सकते हैं इन बोर तरह के नजर्नल लाइन भी बोल सकते हैं आः इन पिल दोन एकनोलोची इस एर यह और फिल थे नट फिल थेवावट गैजिट्स जो टर्डाब देल कर देगा तोडे आवर लेट ने लाप्तॉप बोल डाउड ब that I was doing the preparation of IELTS so I was staying there when में क्लीर करता, last year हो गया, what were you doing, में की करें जी moreover I was coming from my institute after finishing my class and after taking the dinner I was just preparing my assignment on my bed it was late night I was doing work because that the next day was my mock test so I was preparing for it while I was making the assignment I really didn't know about the time when I slept में को तो पते नी चला के में कब दो सौँगा आप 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 में काप दो सौँगा in the morning time when I got up immediately I shocked because that there was no laptop on my bed I was finding here in there but suddenly when I looked down I was I was really shocked because that my laptop was broken on the floor it was by Apple laptop my father gifted me on my birthday I really didn't understand that what should I do on that time में बनी बता दिया क्या कर रहा था मैं भाई असाइनमें बना रहा था रात को पती लगा असाइन का अपाणि असाइनका वाई और सौभा हूड लगा लगा लगागी पूड़ लगा था मिना बना वर्देवा दो च्रीका रहा लगा बना लगाई लगा I was not able to think about this मेरको तो भाई फूज भी नहीं सकता था 14,000 की स्क्रीन की पढ़ रही थी by disappointing I came to my home जब मैं निराश हो गया तो मैं अपनी घर पे आया and I told all the story to my parents मैंने अपने परेंट को सब कुछ बता दिया my parents suggested me how to save the things even they all taught me to care the things or care the gadgets after some time my father gave me some rupees and I got the money and went to shop again the shopkeeper suggested me to make the old screen just within 4,000 rupees and I felt very happy it was a new screen and I applied given the laptop was working very good last thing how you felt at last if I'm going to talk about I feel I really felt bad because that it was my mistake because of one mistake I lost my laptop even I got from my laptop or in future I would definitely take care of these kind of the gadgets so I would never ever repent so thank you when when I was going to talk about what I would say what I was going to tell you I was going to talk about what I was going to talk about what I was going to talk about प्रेजेट में पास्ट में फ्यूचर में बात खतम उसके पात एक जर्नल लाइन उसके बैग्ग्राउंड की बोलनी बोलनी है देन एक एक स्टेप को थोड़ा थोड़ा करके बोलो कनेक्टरी यूज करो more over further more next after that इनको यूज करो और लास्ट वाली को एक प्रेशन अच्छा पूलो के तो अच्छा स्कूर आएगा और नोवन इस गूए प्लाइ करके लिखियो रट्टा ना मरो ते ताटा स्कूर है बहुत अच्छा है गा फोर बैंड ने टास्क तू दे फोर ले गया मने लाव यूव टेकर गट्भाई रमनशप्ट